Hello everyone, welcome back to my YouTube channel mister trennen. तो आज हम सीखने वाले हैं क्लास टेंथ प्रश्नावली 1.1 फर्स्ट क्वेश्चन हम सॉल्व करने वाले हैं विस्तार से। बिल्कुल ये वीडियो हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए यूज़फुल रहने वाली है क्योंकि मैं हिंदी में सिखाने वाला हूँ। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है, निम्नलिखित संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग कीजिए। यानी ये जो संख्या है हमको दे रखी है फर्स्ट क्वेश्चन में, सेकंड क्वेश्चन में और थर्ड क्वेश्चन में, तो इनका हमें यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम जो है वो एक फार्मूला है, उसके द्वारा हमें इसे सॉल्व करना है और एचसीएफ निकालना है इन दोनों संख्याओं का। जो आज तक आप करते आए हो बचपन में, जो छोटी क्लासेस में जो आप करते आए हो वो नहीं, इसमें दूसरा फार्मूला लगा के हमको इसका एचसीएफ निकालना है। तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ कुछ चीज़ें पहले से ही उतार रखी है। ये क्वेश्चन हो गया, ए यानी कि बड़ी संख्या, जो ये बड़ी संख्या है जो आप यहाँ पे देख रहे हैं 225, ये हमारा ए होगा। बड़ी संख्या को हम ए पकड़ते हैं हमेशा। और जो 135 है ये छोटी संख्या है, बी is equal to छोटी संख्या, तो इसको हम बी मान लेंगे। तो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम जो फॉर्मूला है यह है A is equal to B Q plus R. So A is equal to संख्या होती है, बी is equal to भाजक, क्यू is equal to परिणाम यानी कि उत्तर, और आर is equal to शेषफल। तो बेसिकली हमें इसमें डिवाइड करना होता है। तो चलिए एक बार डिवाइड कर लेते हैं। ये 225 बाहर आ गया 135, तो ऐसे जब आ जाता है तो इसके नीचे हमें क्या करना होता है कि फिर ये जो 90 है ये 90 भाजक बन जाता है और संख्या बन जाती है 135। जो यहाँ पे जो संख्या होती है, जो भाजक होती है वो संख्या बन जाती है और जो शेषफल होता है वो भाजक बन जाता है। तो इसमें हमको फर्स्ट कंडीशन मिल गई है। इसमें क्या होगा, ए है 225, 225 is equal to B है 135, क्यू है हमारा 1 इंटू वन। जब यहाँ पे कोई साइन नहीं है इसका मतलब यहाँ पे गुणा हो रहा है, तो इंटू वन प्लस are हमारा आया था 90, सो 90 हम यहाँ पे लिख देंगे। अब सेकंड कंडीशन हमें मिलेगी। सेकंड कंडीशन इसमें भी 2 से 180 हो जाएगा 90 का, तो हम इसमें सिंगल वन, वन ही लेंगे, नाइन्टी वन ज़ा नाइन्टी, माइनस करने पर फाइव सॉरी फाइव फोर्टी फाइव हमारा आ गया है यहाँ पे। तो यहाँ पे थोड़ा जगह नहीं है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। तो पहले सेकंड कंडीशन हम लिख देते हैं। सेकंड कंडीशन हमारी आई है, ए है हमारा वन थर्टी फाइव। या हम इसमें एक ट्रिक लगा सकते हैं, जो ये इधर जो बी में होता है वो नेक्स्ट कंडीशन में ए में आ जाता है। जो फर्स्ट कंडीशन में बी में होगा वो नेक्स्ट कंडीशन में ए में आ जाएगा। और उसके बाद हमारा बी है जो इसका शेषफल था ninety into one plus forty five. अब थर्ड कंडीशन मिलेगी हमें। यहाँ पे जगह नहीं है तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ फोर्टी फाइव। मैंने आपको बोला था कि जो भाजक होता है वो संख्या बन जाती है। यहाँ पे ये संख्या बन गई तो फोर्टी टू टू ज़ा नाइन्टी माइनस हो रहा है शून्य। अब जब शून्य आ गया तो इसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे। तो इसको आप लिख लीजिए कंडीशन को पूरी। नाइन्टी हमारी संख्या है। मैंने बोला था कि यहाँ पे जो होता है नेक्स्ट कंडीशन में वो जो बी में होता है वो ए में आ जाता है, फिर इधर जो बी में होगा वो भी ए में आ जाएगा, ये नहीं बदलेगा कभी। भाजक forty five into two plus zero, तो ये हमारा आ गया है। आंसर हमेशा हमारा एच सी एफ वही होता है, H C F one thirty five two twenty five. H C F हमारा वही होता है जो अंतिम में जब शून्य आता है, शून्य के आने से आने वाले डिवाइड में जो भाजक होता है वही हमारा आंसर होता है, वही हमारा एच सी एफ होता है। तो शून्य आने वाले डिवाइड में हमारा भाजक था फोर्टी फाइव, तो इसका आंसर है फोर्टी फाइव। आप ये अपने N C E R T book में चेक कर सकते हैं, आंसर यही होगा। Thanks for watching and हमको सपोर्ट करते रहिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा गाइस।